Hello friends, myself doctor Sunil Tanwar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे रिकवरी आफ्टर rhinoplasty. दोस्तों यह एक बड़ी कॉमन जो है सवाल है, जितने भी मेरे जो पेशेंट हैं rhinoplasty के बाद उसके अटेंडेंट हैं या पेशेंट्स हैं, उनका ये सवाल रहता है कि सर्जरी के बाद क्या ध्यान रखना है, कैसे उसकी रिकवरी होगी। सो दोस्तों आज हम डिटेल में ये डिस्कस करेंगे कि सबसे पहले जो rhinoplasty surgery है उसके बाद में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, कैसे इसकी रिकवरी होती है। दोस्तों अगर हम बात करते हैं रिकवरी के लिए, ये rhinoplasty जो सर्जरी है, अगर हम समय का बात करते हैं तो दोस्तों ये जो सर्जरी करीब करीब अमूमन जो है ढाई से तीन घंटे की सर्जरी होती है, जो प्राइमरी केसेज है, that means कि जिसकी सर्जरी पहले नहीं हुई उसको हम प्राइमरी केस बोलते हैं। दोस्तों अगर सेकेंडरी केस है या रिवीजन केस है, that means जिसकी सर्जरी पहले एक या दो बार हो चुकी, दोस्तों उसकी जो rhinoplasty surgery है उसमें अमूमन टाइम जो है प्राइमरी सर्जरी से ज़्यादा लगता है, हो सकता है उसमें पाँच घंटे भी लग जाते हैं। अ, दोस्तों इसके बाद जब आपकी सर्जरी होती है, सर्जरी के बाद हमारे नाक के ऊपर एक छोटा सा प्लास्टर लगाया जाता है, जो प्लास्टर जो है वो कमिंग जो है वो टेन डेज तक रहता है। आपका जो हॉस्पिटल में स्टे है दोस्तों प्राइमरी केसेज का हो सकता है दूसरे दिन डिस्चार्ज हो जाए, अदरवाइज एक दिन के हॉस्पिटल के स्टे बाद डे आफ्टर टुमारो भी डिस्चार्ज द पेशेंट, यानी एक दिन के बाद जो है पेशेंट की डिस्चार्ज कर दिया जाता है। ऑपरेशन के बाद नोज के अंदर एक जेलोनेट, एक पैकिंग लगाई जाती है जो एक चौबीस घंटे बाद पेशेंट्स की निकाल दी जाती है। अमूमन पेशेंट का ये सवाल होता है कि सर मेरा नाक बंद कर दिया जाएगा तो मेरे को तो ब्रीदिंग कैसे होगी। दोस्तों ऐसा नहीं होता, जो है आपको जो है वो जो नोज को जेलोनेट लगाते हैं उसके बाद मुंह से आराम से ब्रीदिंग हो जाती है, उससे बहुत ज़्यादा ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं होती। एंड इसके बाद दोस्तों दस दिन के बाद जब पेशेंट्स वापस दिखाता है तो उसमें जो हम नोज के ऊपर जो स्प्लिंट है, जो प्लास्टर है, उसको हटा दिया जाता है। एंड उसके बाद जो है पेशेंट जो है नॉर्मल अपनी जो है एक्टिविटी में जो है वो अपना काम काज कर सकता है। बट उसको जो है हमें क्या नहीं करना, ये एक बड़ा ही इम्पोर्टेंट चीज़ है जिसके हम अब आगे जो है डिस्कस करेंगे। सबसे मेन दोस्तों rhinoplasty surgery के बाद जैसे पेशेंट जैसे घर जाके जो है वो सोता है, अपना लेटता है, तो अपना जो है हेड जो है वो थोड़ा सा हाई होना चाहिए, यानी अच्छा पिलो लगा के बेसिकली पेशेंट को सोना चाहिए। इसके बाद के अंदर जो है सेकंड हाँ अगर हम बात करते हैं तो आपको जो है बहुत ज़्यादा जो है आपका टेम्परेचर भी नहीं होना चाहिए, जहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी हो या इस टाइप का जैसे ह्यूमिडिटी का एटमॉस्फेयर भी नहीं होना चाहिए। एंड दोस्तों इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि नोज़ को जो है बार-बार क्या है आपको ऐसे स्ट्रेच नहीं करना है। बहुत बार पेशेंट क्या करता है कि उसको जो, क्योंकि rhinoplasty के बाद में जैसे अगर किसी की ब्रॉड नोज है या डेविएटेड नोज है तो उसको स्ट्रेट किया जाता है। तो उसमें दोस्तों बहुत सारे जो है वो टेक्निक्स के माध्यम से उसको ठीक किया जाता है। तो उसको स्किन को स्ट्रेच नहीं करना होता है। दोस्तों इसके अलावा बहुत बार पेशेंट क्या है कि नोज के अंदर जब rhinoplasty surgery की जाती है तो उसमें बहुत सारे सूचर्स लगाए जाते हैं। कुछ सूचर्स नोज के इनसाइड में होते हैं, कुछ बाहर भी होते हैं। तो वो पेशेंट्स क्या है उसको मिरर की मिरर से देखता रहता है या उसको टच करता है या वो उसे काटने की कोशिश करता है। दोस्तों ऐसा हमें नहीं करना। बहुत बार टेन डेज़ के बाद जब सूचर हटाते हैं तो कुछ सूचर्स ऐसे होते हैं जो सर्जन नहीं हटाता है, उनको जो है वो कुछ एब्जॉर्बल होते हैं, अपने आप एब्जॉर्ब होते हैं, कुछ वो जो है अपने आप जो है वो सर्जन जो है उसको दो या तीन महीने बाद जब उसको लगता है वो हटा दिया जाता है, उनको अपने हिसाब से हटाना नहीं चाहिए। दोस्तों इसके बाद में rhinoplasty जैसे बड़े यंगस्टर्स जो है उनका कॉमन रहता है कि मेरे को जिम जा सकते हैं नहीं। दोस्तों डेफिनेटली अगर आप कोशिश करते हो तो एक महीने तक जिम अवॉइड करना चाहिए, और अगर आप जिम जाते हो तो आपको heavy weight lifting, heavy exercise नहीं करनी चाहिए, बेंडिंग इस टाइप में नहीं होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों जो हैवी एक्सरसाइज करते हैं तो हमारा चेहरे पे जो है वो स्ट्रेस पड़ता है और उस स्ट्रेस के कारण ब्लड फ्लो बढ़ता है। इसके अलावा दोस्तों आपका जो है एक इम्पोर्टेंट चीज़ है कि नोज़ में हमें बार-बार फिंगर नहीं देना होता है, क्योंकि नोज़ में इतना सारा वर्क किया हुआ है, अगर आप बार-बार फिंगर देते हो तो उससे क्या है इन्फेक्शन की चांसेस दोस्तों ज़्यादा रहते हैं। इसके अगर हम डाइट की बात करते हैं दोस्तों, ये भी एक बड़ा सवाल है जो हर पेशेंट और अटेंडेंट पूछता है मुझे क्या खाना चाहिए, ये अच्छे से समझ लेना चाहिए। दोस्तों rhinoplasty surgery के बाद आप जो है इनिशियली फ्यू डेज में अगर आप सॉफ्ट डाइट लेते हो तो वो आपकी सर्जरी के लिए अच्छा है। अगर आप बहुत हार्ड डाइट लेते हो, जैसे सपोज करो आपने जो है वो चिकन खाया या मटन खाया या नॉनवेज आप लेते हो और बहुत बार कोई ऐसा हार्ड फ्रूट जैसे आपने एप्पल खाया, दोस्तों कई बार क्या है जब हम एप्पल खाते हैं हमारे नोज़ पे भी लग सकता है और हमारे जो है वो जो है टीथ को बहुत ज़्यादा प्रेशर लगाना पड़ता है। तो ऐसी चीज़ नहीं खाएं जिससे हमारे रिजल्ट पे सफ़र हो। दोस्तों कई बार क्या होता है कि सारा अच्छा काम किया हुआ है लेकिन पेशेंट अगर आपको एक्सीडेंटली या वो प्रिकॉशंस हम नहीं यूज़ में लेते हैं तो हमारा रिजल्ट डेफिनेटली सफ़र होता है। इसलिए एक अच्छे सर्जरी, अच्छे सर्जन के साथ एक अच्छा पेशेंट होना चाहिए जो उसकी जो फॉलोअप हैं, जो आफ्टर रिकवरी के जो इंस्ट्रक्शंस हैं उनको जो है वो कंटिन्यू जो है वो फॉलो करे। दोस्तों एक इम्पोर्टेंट चीज़ है कि बहुत बार कुछ पेशेंट्स की हैबिट होती है कि वो उल्टा सोते हैं, यानी वो जो है वो यूँ ऐसे करके सोते हैं। दोस्तों ये भी rhinoplasty surgery के बाद जो है आपको अवॉइड करनी चाहिए, क्योंकि अगर आप बहुत बार ऐसे सोते हो तो उसके कारण क्या है कि जो है आपको जो है नोज़ के ऊपर जो है वो चोट लग सकती है। दोस्तों एक कॉमन क्वेश्चन और होता है कि जैसे rhinoplasty के बाद मैं स्विमिंग कर सकता हूँ क्या दस दिन बाद या जो है प्लास्टर के बाद। दोस्तों आप प्लास्टर हटाने के बाद I think you try to avoid the swimming for at least one month, क्योंकि नोज में इन्फेक्शन के चांसेस रहते हैं, इसलिए स्विमिंग भी हमें एक महीने तक अवॉइड करनी चाहिए।
आ, इसके अलावा दोस्तों हम बात करते हैं, एक बड़ा इम्पोर्टेंट चीज़ है कि बहुत बार क्या है जो है पेशेंट जो है वो जो rhinoplasty के बाद में जो है वो बार बार यूट्यूब पे वीडियो देखता है कि पोस्ट ऑप इंस्ट्रक्शन के लिए क्या मेरे को ध्यान रखना है। दोस्तों ऐसा भी हमें नहीं करना चाहिए। बहुत बार बहुत सारी लिटरेचर है, बहुत सारे वीडियो हैं जो उससे जो है वो सार्थक नहीं है या जो उससे रिलेटेड नहीं है, और हम कई बार वो जो नई चीज़ करनी चाहिए वो भी कर लेते हैं, क्योंकि आपका जो सर्जन है जो उसने जो आपको इंस्ट्रक्शन जो दिया है वही हमें यूज में लेने चाहिए। ऐसा बार बार यूट्यूब पे वीडियो नहीं देखना चाहिए। अगर फूड की बात करते हैं तो जो हम सॉफ्ट डाइट के साथ में बहुत ज़्यादा स्पाइसी फूड भी हमें नहीं लेना चाहिए, जिससे हमारे को जो है वो अननेसेसरी का स्नीजिंग या इस टाइप के अंदर नहीं हो। बहुत बार दोस्तों पेशेंट्स को जो ऐसा होता है कि साहब मेरे को छींक आ गई तो क्या होगा। दोस्तों अगर आपको छींक आई है तो उसको जो है नोज से आपको ब्लो नहीं करके जो आपको माउथ जो है वो ब्रीदिंग करना चाहिए, मुंह से आपको उसको छींकना चाहिए। और हम जो है सर्जरी के बाद जो है नोज़ को क्लीन करने के लिए एक एल्कलाइन नेजल वॉश दिया जाता है, उसको जेंटली नोज़ को क्लीन करें और क्यू ट्यूब एक जो है ईयर बड या क्यू टिप से आपको एक ऑइंटमेंट लगा लेना चाहिए सूचर लाइन पे। एंड इसके बाद में दोस्तों एक इम्पोर्टेंट चीज़ और है, बहुत बार एक मेरे पेशेंट ने जैसे क्या है कि उसको लगा कि मेरे को जो है वो जो प्लास्टर दस दिन का है, तो उसने बीच में ही अपना प्लास्टर हटा के अपनी जो है नोज़ की जो है उसको उसको रुका नहीं गया कि अब मेरे को इस rhinoplasty के बाद मेरी शेप कैसी आएगी, तो उन्होंने अपना प्लास्टर हटा के दोस्तों उससे उसका रिजल्ट सफ़र होता है। ऐसा कभी नहीं करना चाहिए आपको कि बीच में प्लास्टर हटा के देखना चाहिए। एंड एक इम्पोर्टेंट चीज़ दोस्तों, rhinoplasty में अगर प्लास्टर हटाने के बाद भी कई बार पेशेंट जो है मिरर में बार बार उसको देखता है और उसको ये लगता है कि मेरी तो शायद दोबारा rhinoplasty होगी, मेरे रिजल्ट्स अच्छे नहीं आए। दोस्तों ऐसा नहीं है। Rhinoplasty एक ऐसी सर्जरी है जिसमें बहुत सारा पेशेंस आपको रखना होता है, क्योंकि हम इंडियन पेशेंट्स की जो है स्किन है यूरोपियन पेशेंट की जैसे नहीं है, बहुत थिक है, तो इसमें जो है आपका जो स्किन की स्वेलिंग है, जो इडिमा है, उसको सबसाइड होने में टाइम लगता है and it will take around one year completely results के अंदर। तो हमें पेशेंस रखना चाहिए, क्योंकि करीब करीब तीन से चार महीने जो है धीरे धीरे स्वेलिंग जो है वो कम होती है। एंड इस टाइप के विचार दिमाग में नहीं लानी चाहिए कि मेरा तो नोज़ ठीक नहीं हुआ और इसमें जो है इसको वापस कराना होगा। सो दोस्तों, I think this video regarding the recovery after the rhinoplasty is useful for you and you can share this video to your family and friends just to create awareness about the uh, recovery after the surgery. And if you have any questions, कोई आपका rhinoplasty की recovery के रिगार्डिंग क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए आपका सवाल है, you can put my comment box, definitely I reply. Thank you.